Hello guys, my name is Pawan Nagar and you are watching TCML। And हमारी बात चल रही थी Internal Ear के One Page Chart के ऊपर। ओके, एंड मैंने आपको पूरा का पूरा बता दिया था कि हमें Internal Ear किन किन पॉइंट्स के अंदर पढ़ना होता है एंड इन पॉइंट्स में भी हमने कोक्लिया की पूरी की पूरी बात कर ली थी यहाँ पर। ओके, एंड अब हम आपसे आज इस वीडियो में बात करेंगे Vestibule and Semi Circular Canal के ऊपर। ओके, क्योंकि मैंने बोला था ना कि 1 2 3 4 5 6 7, इन 7 पॉइंट को फाइनली हमें पूरा का पूरा पढ़ना है Internal Ear के अंदर। ओके, तो अब हम बात करते हैं Vestibule and Semi Circular Canal. Okay, तो आते हैं हमारे इस वाले पोर्शन पर। तो देखिए, सबसे पहले मैंने जैसे बोला कि आपको अलग पेज का यूज नहीं करना है, क्योंकि मैं यहाँ पर यार मैं यहाँ पर स्केच से लिख रहा हूँ तो ऑफकोर्स मुझे थोड़ा बड़ा बड़ा लिखना पड़ रहा है। एंड आपको सब कुछ जो भी मैं Vestibule का काम काम की चीज़ लिखूँ सारा का सारा आपको यहीं पर लिखना है। जो भी मैं Semi Circular Canal की चीज़ लिखूँ वो सारी की सारी आपको यहीं की यहीं लिखनी है। ओके, क्योंकि यार अगर मैं Internal Ear के चार्ट को वन पेज के अंदर कर सकता हूं तो यार आप भी कर सकते हैं। ओके, तो वही मेरे पास ओनली ये वन पेज वन पेज है पूरे के पूरे Internal Ear की थ्योरी पोर्शन का। ओके, तो आते हैं अब Vestibule पर। तो हाँ, तो देखिए ये क्या है, this is the internal ear model. Okay, ये क्या है, कोक्लिया, this is जो कि सबसे को ये क्या है कोक्लिया, ये नीला नीला क्या है पूरा का पूरा Vestibule। एंड ये थ्री टाइप के आपको जो कर्व्ड वायर दिख रहे हैं तीन, ये क्या है, these are Semi Circular Canal. हमने बोला था ना this is right side internal ear model, तो कोक्लिया सबसे आगे होगी, Vestibule बीच में होता है एंड Semi Circular Canal पीछे की साइड होती है। ओके, तो देखिए Vestibule कुछ ऐसा दिखता है, मतलब एक्चुअल में ऐसा नहीं दिखता है जैसे मैंने यहाँ पर मॉडल में बना रखा है। ये मॉडल बस ओनली समझने के लिए है, क्योंकि आपको किसी को एक्सप्लेन करना पड़े एंड आपके हाथ में मॉडल हो तो यार फिर उसके एक्सप्लेनेशन का मज़ा ही कुछ और होता है। मतलब आप मॉडल के साथ अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओगे, इसीलिए हमने मॉडल बनाया है। ओके, तो आते हैं Vestibule। Vestibule के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें पढ़नी होती हैं। तो देखिए Vestibule सबसे पहली बात तो ये ये कहाँ प्रेजेंट होता है, this is present medial side of middle ear cavity. Okay, तो इसके लिए मैं दो पॉइंट बताऊंगा कि ये कहाँ प्रेजेंट होता है और इसकी टोटल थ्री वॉल होती है। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ प्रेजेंट एंड इसके लिए सेकंड पॉइंट क्या होगा कि इसकी होती है टोटल थ्री वॉल। ओके, तो these are the 2.4 Vestibule। And इसकी थ्री वाल कौन कौन सी होती हैं, सबसे पहले होती है इसकी लेटरल वाल, फिर होती है पोस्टीरियर वाल, फिर होती है मीडियल वाल। तो सबसे पहले इसकी होती है हमारे पास लेटरल वाल, देन इसमें हम एक पॉइंट बताएंगे कुछ आपको, देन इसकी होगी posterior wall, then medial wall.
ओके, तो इन टू पॉइंट्स के अंदर हमें पूरा का पूरा Vestibule पढ़ना है। देखिए अभी हम पूरे के पूरे बोनी Labyrinth की बात कर रहे हैं, आज इसको हम पूरा का पूरा फिनिश कर देंगे। तो लेटरल वाल में देखिए, जो लेटरल वाल ऑफ Vestibule है इसमें एक ओपनिंग प्रेजेंट होती है जिसे हम बोलते हैं ओवल विंडो। मैंने आपको यहाँ पर भी बताया था, देखिए ना, Scala vestibuli, scala tympani, scala vestibuli, oval window या फिर फेनेस्ट्रा वेस्टिबुलाई के थ्रू किससे अटैच होता है, स्टेपीज की फुट प्लेट से। And scala tympani round window के थ्रू किससे कनेक्ट होता है, मिडिल ईयर कैविटी से, राउंड विंडो या फेनेस्ट्रा कोक्लिया। एंड जो राउंड विंडो है this is covered by secondary tympanic membrane. Okay, तो वही मैं विंडो नाम बोलूँ तो आपके दिमाग में ये सब कुछ आ जाना चाहिए जो मैंने यहाँ पर लिख रखा है। तो लेटरल वाल इस पर क्या प्रेजेंट होती है, ओवल विंडो। मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, डब्ल्यू आई एन मतलब विंडो, एंड ओवल विंडो बोल दीजिए या बोल दीजिए फेनेस्ट्रा वेस्टिबुलाई यानी कि एफ वी। एंड फिर जो ओवल विंडो है ये किससे कनेक्ट होती है, हमारे स्टेपीज की फुट प्लेट से। तो पूरा लिख देना आप यहाँ पर स्टेपीज एंड फिर ब्रैकेट में लिख देना फुट प्लेट, एफ वी मतलब स्टेपीज की फुट प्लेट से। एंड जो हमारी पोस्टीरियर वाल होती है, ओके, इस पोस्टीरियर वाल ऑफ Vestibule पर टोटल हमारी three semi circular canals open होती है। हमने यहाँ बताया था ना आपको कि Semi Circular Canals होती है, ये टोटल तीन होती है। तो ये तीनों के तीनों semi circular canal of course हमारे Vestibule में, Vestibule में ओपन होगी। तो Vestibule में कहाँ ओपन होती है, Vestibule की भी पोस्टीरियर सरफेस से, क्योंकि यार ये पीछे है तो ऑफ कोर्स इसकी पोस्टीरियर सरफेस पर ही ओपन होगी। ओके, तो वही तो पोस्टीरियर वाल ऑफ Vestibule पर हमारी थ्री Semi Circular Canal open होती है। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ थ्री Semi Circular Canal, मैं अब इसके शॉर्ट में लिख रहा हूँ एस सी सी मतलब Semi Circular Canal open. And तीन Semi Circular Canal open होती है, बट ओपनिंग्स कितनी होती है, छेद कितने होते हैं पोस्टीरियर वाल के अंदर। तो छेद की बात करें, ओपनिंग्स की बात करें तो टोटल फाइव ओपनिंग्स होती हैं। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ total five opening, O P E N I N G. Okay, अब आपको सोचेंगे कि सर तीन कैनाल है, ओके, ये कोई कर्व्ड वायर है, मतलब Semi Circular Canal, खुद ही बोल रहा है ना सेमी सर्कुलर मतलब पूरा सर्कल नहीं होगा, सेमी ही सर्कल होगा। एंड कैनाल मतलब होलो, होलो मतलब खोखला होगा ना, तो पूरा सर्कल नहीं है, ओनली सेमी सर्कल है। तो यार सर अगर कोई सेमी सर्कल हुआ तो एक कैनाल के पास दो एंड होंगे, तो इस इस हिसाब से तो यार तीन Semi Circular Canal के पास तो टोटल छः एंड होने चाहिए। एंड अगर सिक्स एंड होने चाहिए तो सर ओपनिंग भी तो सिक्स होनी चाहिए, बट ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि जो दो Semi Circular Canal होती है उनके एंड आपस में जुड़ जाते हैं। तो ऑफ कोर्स अगर दो के एंड जुड़ गए तो ऑफ कोर्स टोटल फाइव ओपनिंग होती है। कोई ना, चलो इस फाइव ओपनिंग वाले पॉइंट को हम Semi Circular Canal में आपको और अच्छे से क्लियर कर देंगे अगर आपका अब भी डाउट रह गया है तो। ओके, एंड अब हम आते हैं इसकी मीडियल वाल पर। एंड देखिए मीडियल वाल में हमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, उन्हें हम तीन पॉइंट्स के अंदर देखेंगे कि मीडियल वाल ऑफ Vestibule में हमें रेसेज भी मिलते हैं, इस पर हमें क्रेस्ट भी मिलती है, इस पर हमें ओपनिंग्स भी मिलते हैं। ओपनिंग्स यानी कि छेद, क्रेस्ट यानी कि कोई लंबी सी चीज़ होगी, रेसेज यानी कि कोई फूली हुई चीज़ होगी। देखिए रेसेज एक बहुत कॉमन वर्ड है, हमने बहुत सारी जगह पढ़ा है इसको। आप इसे आ, अब जब पेरिटोनियम पढ़ेंगे तब भी पढ़ेंगे, जब आप इस फोर्थ वेंट्रिकल पढ़ेंगे तो फोर्थ वेंट्रिकल की केविटी के रेसेज भी पढ़ेंगे। तो कोई ना, रेसेज बहुत कॉमन वर्ड है। तो तीन चीज़ों के अंदर मीडियल वाल ऑफ Vestibule पढ़ते हैं। अब देखिए रेसेज मतलब कि फूली हुई चीज़। अब ऑफ कोर्स हमने आपको यहाँ बताया था कि Vestibule के अंदर क्या होते हैं, सक्यूल एंड यूट्रिकल। तो one recess for saccule, one recess for utricle. And मैंने आपको बताया था कि Vestibule के अंदर, सॉरी Vestibule के अंदर Semi Circular Canal भी ओपन होती है, कोक्लिया भी ओपन होती है। ओके, तो देखिए जब कोक्लिया Vestibule के अंदर ओपन होती हैं तो वहाँ पर थोड़ी सी स्वेलिंग बन जाती है, मतलब थोड़ी सी फूली हुई चीज़ बन जाती है जिसे हम रेसेस बोल देते हैं। एंड ऑफ कोर्स कोक्लिया ने वो रेसेस बनाया है तो क्या बोलेंगे उसे, कोक्लियर रेसेस। ओके, तो टोटल तीन रेसेज हो गए, one recess for saccule, one recess for utricle and one recess for cochlea. And इनके नाम क्या क्या है, मतलब इनकी जो शेप होती है उसी हिसाब से हमने इनके नाम दे रखे हैं। तो सक्यूल के लिए जो रेसेज होता है वो होता है स्पेरिकल, एस से सक्यूल, एस से स्पेरिकल। एंड यूट्रिकल के लिए जो रेसेज होता है उसे बोलते हैं हम इलिप्टिकल, इलिप्टिकल साइज का होता है। एंड कोक्लिया के लिए जो रेसेज होता है उसे हम बोलते हैं कोक्लियर रेसेज। तो रेसेज में मैं यहाँ पर तीन रेसेज लिख रहा हूँ, फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड। जो फर्स्ट वाला रेसेज है मैंने बोला इस सक्यूल से, एस से सक्यूल और एस से स्पेरिकल। तो सबसे पहले होगा हमारे पास spherical recess, S P spherical recess. Second वाला होता है हमारे पास इलिप्टिकल रेसेज एंड जो थर्ड वाला रेसेज होता है उसे हम बोलते हैं cochlear recess. Okay, total तीन रेसेज होते हैं। एंड जो स्पेरिकल रेसेज होता है वो किसके लिए होता है, दिस इज फॉर सक्यूल। मैंने बोला ना एस से स्पेरिकल, एस से saccule, this is for S A double C U L E. Saccule आप कहाँ पढ़ेंगे, देखिए सक्यूल एंड यूट्रिकल आप पढ़ेंगे मेम्ब्रेनस Labyrinth के अंदर। अभी हम बोनी Labyrinth की बात कर रहे हैं, Vestibule की बात कर रहे हैं। And elliptical shape, elliptical shape का जो रेसेज होता है this is for utricle. And जो ऑफ कोर्स कोक्लियर रेसेज होता है ये किसके लिए होगा, ऑफ कोर्स ये वाला कोक्लिया के लिए होगा। ओके, एंड देखिए एक क्रेस्ट प्रेजेंट होती है, ये क्रेस्ट किसके बीच होती है, इन दोनों रेसेस के बीच एक क्रेस्ट प्रेजेंट होगी। देखिए अभी हम मीडियल वाल का पूरा डायग्राम ड्रॉ करेंगे, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। एंड जो इन दोनों के रेसेस के बीच जो हमारी क्रेस्ट होती है उस क्रेस्ट को हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं वेस्टिब्यूलर क्रेस्ट।
Okay, and of course हमारी जो इलिप्टिकल रेसेज होता है इसके जस्ट नीचे एक ओपनिंग प्रेजेंट होती है एंड उस ओपनिंग को क्या बोलते हैं, एक्विडक्ट ऑफ Vestibule. तो इलिप्टिकल रेसेज के जस्ट नीचे, तो मैं यहाँ पहले मैं ओपनिंग का नाम लिख देता हूँ। ओपनिंग का नाम है एक्विडक्ट। तो ओपनिंग होती है जिसे बोलते हैं aqueduct of, aqueduct of vestibule. And ये ओपनिंग कहाँ प्रेजेंट होती है, ये प्रेजेंट होती हैं इलिप्टिकल रेसेज के जस्ट बीलो। तो मैंने इलिप्टिकल रेसेज को ग्रीन से हाईलाइट किया एंड इसके जस्ट लिख दिया मैंने below, B E L O W. Okay, अब चलो इसका थोड़ा सा डायग्राम ड्रॉ कर देते हैं ताकि चीज़ समझ में आए। तो देखिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर एक ड्रॉ की क्रेस्ट, तो ये हो गई हमारी elliptical sorry vestibular crest. And जो वेस्टिबुलर क्रेस्ट है ये आगे जाके दो पार्ट में बाइफर्केट हो जाती है। ओके, एंड जो मैंने ऑफ कोर्स आपको पता, देखिए हम आगे बताएंगे आपको, जो सक्यूल है वो एंटीरियर साइड यानी कि आगे की साइड प्रेजेंट होता है। तो सक्यूल आगे की साइड प्रेजेंट है तो ऑफ कोर्स इसका रेसेस भी आगे की साइड प्रेजेंट होगा। एंड जो यूट्रिकल है ये पोस्टीरियर साइड प्रेजेंट होता है तो ऑफ कोर्स इसका रेसेस भी पीछे की साइड प्रेजेंट होगा। तो ये एंटीरियर है, ये पोस्टीरियर है। मैं क्या किसका डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ, मीडियल वाल ऑफ Vestibule का। एंड जो हमारी वेस्टिबुलर क्रेस्ट है इस क्रेस्ट के आगे की साइड क्या होता है, स्पेरिकल रेसेज। तो ये वाला क्या है, this is spherical recess. And जो हमारी वेस्टिबुलर क्रेस्ट है, जो ये वाली वेस्टिबुलर क्रेस्ट है, इसके पीछे की साइड होगा हमारा कौन सा recess, elliptical recess. This is for utricle, इसके अंदर यूट्रिकल होता है। तो ओके, एंड देखिए और जो हमारी वेस्टिबुलर क्रेस्ट है जहाँ पर ये बाइफर्केट हुई है तो यहाँ पर भी एक रेसेज प्रेजेंट होता है एंड इस रेसेज का नाम क्या है, कोक्लियर रेसेज। ओके, तो this is spherical recess for saccule. तो मैं इनको लिख भी देता हूँ। एस पी मतलब this is spherical recess. Okay, S P मतलब स्पेरिकल रेसेज, पीछे वाला कौन सा होगा, this is elliptical recess. And ये वाला कौन सा रेसेज होगा, this is cochlear recess. C O C मतलब this is cochlear recess. Okay, and elliptical recess के जस्ट नीचे हमारी एक ओपनिंग प्रेजेंट होती है, एक छेद प्रेजेंट होता है एंड इस ओपनिंग को क्या बोलते हैं, इस ओपनिंग को मैंने यहाँ नाम दे रखा है this is aqueduct of vestibule. कहाँ पर, इलिप्टिकल रेसेस के जस्ट नीचे, इलिप्टिकल के just below aqueduct of vestibule. And देखिए एक्विडक्ट ऑफ Vestibule इसको आप कहाँ पढ़ेंगे, एंडोलिम्फेटिक डक्ट या सेक के अंदर, क्योंकि of course aqueduct of vestibule ये तो कहाँ पर है, बोन के अंदर, क्योंकि हम Vestibule पढ़ रहे हैं ना, तो ऑफकोर्स बोन के अंदर है। एंड इस बोन के अंदर एक डक्ट होती है जिसे बोलते हैं एंडोलिम्फेटिक डक्ट। मतलब ओवरऑल बात यह है कि हमने यहाँ पर दो टाइप के फ्लूइड पढ़े थे, पेरीलिम्फ और एंडोलिम्फ। ऑफ कोर्स दो, दो फ्लूइड हैं। अब हमें इन दोनों फ्लूइड को सी एस एफ से कनेक्ट करना है। ओके, तो उन दोनों के कनेक्शन के लिए ऑफ कोर्स हमें दो टाइप की डक्ट पढ़नी पड़ती है। एंडोलिम्फ के लिए क्या होगी, एंडोलिम्फेटिक डक्ट या सेक, एंड पेरीलिम्फ के लिए क्या होगी, perilymphatic duct and sac. Okay, तो अभी हम बात कर रहे हैं ओनली एंडोलिम्फेटिक डक्ट, या फिर बोल दीजिए जिसमें एंडोलिम्फेटिक डक्ट प्रेजेंट होती है उसे क्या बोलते हैं, एक्विडक्ट ऑफ Vestibule. ओके, हाँ तो आ, हमने Vestibule की पूरी की पूरी बात कर ली यहाँ पर। एंड अब आते हैं हम हमारे सेमी सर्कुलर कैनाल पर। देखिए तीन पार्ट में बोला था ना हमने, सबसे पहले हमने पूरे के पूरे कोक्लिया की बात की, ये कोइल्ड ट्यूब की बात की, उसके बाद हमने बीच वाले Vestibule की बात की, पूरी की पूरी Vestibule की बात कर ली। अब आते हैं semi circular ducts, sorry semi circular canal के ऊपर। तो इन तीनों की टोटल तीन होती है ना, वन टू थ्री, ओके। तो इसकी हम बात करते हैं semi circular canal, okay. And देखिए मैंने जैसा बोला कि हमारे पास total three semi circular canals होती हैं, तो टोटल थ्री होती है। थ्री कौन सी, नाम क्या है, एक होती है लेटरल साइड प्रेजेंट, तो ऑफकोर्स इसे बोलेंगे हम लेटरल सेमी सर्कुलर कैनाल। एक होती है हमारी पोस्टीरियर साइड प्रेजेंट, तो this is posterior semi circular canal. And एक होती है सुपीरियर या एंटीरियर साइड प्रेजेंट, मतलब बहुत सी बुक्स में लिखा है सुपीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल, बहुत सी बुक्स में इसे एंटीरियर लिख रखा है, ओके, बट बात एक ही है, ये हो गई। एंड <clears throat> देखिए ईच कैनाल ऑफ कोर्स मैंने बोला कि ये एक सीधा पाइप है, इस पाइप को मैंने सेमी सर्कल बना दिया। देखिए सेमी सर्कुलर मतलब पूरा सर्कल, पूरा सर्कल नहीं है, सेमी सर्कल है, आधा ही सर्कल बनाना है एक पाइप का, एक कैनाल का। तो ऑफ कोर्स ये कैनाल है, इस कैनाल का हमने सेमी सर्कल बना दिया। तो ऑफ कोर्स इस कैनाल के पास, इस कैनाल के सेमी सर्कल बनाने के बाद इसके बाद दो एंड होंगे, एक एंड ये वाला, एक एंड ये, ये वाला। तो मैं वही बात यहाँ पर लिख रहा हूँ कि each canal two end, two end, okay, her canal के पास टू एंड प्रेजेंट होते हैं। एंड जो दो एंड होते हैं उसमें से एक एंड के पास एम्पुला प्रेजेंट होती है, मतलब एक एंड फूला हुआ होता है, एक एंड बिल्कुल नॉर्मल होता है, फूला हुआ नहीं होता है। तो फूले हुए को बोलते हैं हम एम्पुला प्रेजेंट, जिसमें नहीं होती है, जो फूला हुआ नहीं होता है उसे हम बोलते हैं एम्पुला एब्सेंट। तो, तो एक एंड फूला हुआ होता है जिसे हम बोलते हैं एम्पुला प्रेजेंट एंड दूसरे में एम्पुला एब्सेंट, ओके। एंड देखिए मैंने यहाँ लिखा था कि सारी की सारी सेमी सर्कुलर कैनाल हमारे Vestibule में ओपन होती है। देखिए ना, three semi circular canal open कहाँ पर, पोस्टीरियर वाल ऑफ Vestibule पर। तो ऑफ कोर्स दोनों के दोनों end, each semi circular canal के दोनों के दोनों एंड कहाँ ओपन होंगे, हमारे Vestibule में, ओके। तो मैं यहाँ एम्पुला प्रेजेंट वाले पॉइंट यहाँ पर लिख रहा हूँ कि जिस एंड पर, मतलब तीन सेमी सर्कुलर कैनाल होगी तो ऑफ कोर्स तीन एंड पर हमें एम्पुला प्रेजेंट मिलेगी। तो ये वाला जो जिसमें जिस एंड पर एम्पुला प्रेजेंट होती है ना, ये डायरेक्टली हमारे Vestibule के अंदर ओपन होता है, ओके। तो इसके लिए मैं लिख रहा हूँ open into, open into vestibule independently, शॉर्ट में लिख रहा हूँ V S T I vesti मतलब Vestibule. ओके, तो open into vestibule independently. Okay, तो जिस एंड में एम्पुला प्रेजेंट होती है वो सारे के सारे एंड एकदम ओपनली इंडिपेंडेंटली ओपन होते हैं Vestibule के अंदर। एंड जिस एंड पर एम्पुला एब्सेंट होती है, इसके लिए मैं एक चीज़ लिख रहा हूँ, मतलब यहाँ पर मैं तीनों Semi Circular Canal को दोबारा लिख रहा हूँ कि सबसे पहले होगी लेटरल सेमी सर्कुलर। मैंने बोला ना, क्योंकि मैंने बोला था ना कि यार पांच ओपनिंग है, छः ओपनिंग क्यों नहीं है, उसका रीज़न हम यहाँ बताएंगे, क्योंकि दो Semi Circular Canal के एंड आपस में जुड़ जाते हैं। ओके, तो लेटरल, सॉरी यहाँ पर पोस्टीरियर आएगा, देखिए ना, लेटरल पोस्टीरियर एंड सुपीरियर या एंटीरियर। ओके, तो ऑफ कोर्स इन तीनों Semi Circular Canal का वो एंड जिस पर एम्पुला एब्सेंट है, तो इसमें से क्या होता है कि जो हमारा पोस्टीरियर एंड पोस्टीरियर और सुपीरियर वाला है, इनका जो एंड है, जिनका नॉन एम्पुला वाला एंड है, वो क्या कर जाता है, यूनाइट कर जाता है। तो मैं इन दोनों के लिख रहा हूँ यूनाइट, मतलब जुड़ गया। एंड यूनाइट करने के बाद क्या बनाता है, मतलब इन दोनों Semi Circular Canal का वो वाला एंड जिस पर एम्पुला नहीं है, तो वो वाला एंड दो, वो वाला एंड इन दोनों का जुड़ जाता है और क्या बनाता है, क्रस कॉम्यूनी, क्रस कॉम्यूनी बनाता है। एंड क्रस कॉम्यूनी बनाने के बाद ये हमारा ओपन होता है Vestibule के अंदर। तो टोटल इन दोनों की एक ओपनिंग हुई। एंड जो हमारी लेटरल Semi Circular Canal का जो नॉन एम्पुला वाला एंड है, ये डायरेक्टली ही आ, हमारे उसके अंदर ओपन होता है। तो ये वाला डायरेक्टली ओपन हुआ किसके अंदर, Vestibule के अंदर। ओके, एंड देखिए यहाँ पर इन तीनों Semi Circular Canal का जो एम्पुला वाला एंड है वो तीनों इंडिपेंडेंटली, मतलब ऐसे कोई जुड़ते उड़ते नहीं है, सबका इसका भी अलग ओपनिंग मिलेगी, इसकी भी अलग ओपनिंग मिलेगी, इसकी भी अलग ओपनिंग मिलेगी, कहाँ पर, एम्पुला वाले एंड पर। तो ऑफ कोर्स तीन Semi Circular Canal के लिए टोटल तीन ओपनिंग। तो ओवरऑल पूरी बात हो गई कि हमारी तीन Semi Circular Canal total one three four five five opening के थ्रू हमारे Vestibule के अंदर, Vestibule की भी पोस्टीरियर वाल पर ओपन होती है। देखिए ना, पोस्टीरियर वाल ऑफ Vestibule पर हमारी तीन Semi Circular Canal पांच ओपनिंग के थ्रू ओपन होती है। तो देखिए तीन चार पाँच, पाँच ओपनिंग हो गई और तीन Semi Circular Canal हो गई। ओके, तो मैं एक बार फिर से ऐसे पूरा लिख के कर देता हूँ। Total five opening, total five opening. Okay, तो each end, each canal have two end, ampulla present एक एंड पर, एक एंड पर एम्पुला एब्सेंट। ओके, एंड देखिए जब आप स्कल पढ़ेंगे, आप जब एंटीरियर मिडिल और पोस्टीरियर क्रेनियल फोसा पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको एक चीज़ मिलेगी, वो क्या कि जो सुपीरियर बोल दीजिए या बोल दीजिए एंटीरियर Semi Circular Canal है, इसकी ऑफ कोर्स कॉन्वेक्सिटी होगी, मतलब बोलो ना सेमी सर्कुलर मतलब कोई कॉन्वेक्सिटी होगी, कोई कर्वेचर होगा। तो जो ये वाला कर्वेचर है ना, ये वाला कर्वेचर हमारे टेम्पोरल बोन पर एक लाइन का, एक एमिनेंस का फॉर्मेशन करता है। ओके, एंड उसे हम क्या बोलते हैं, Arcuate eminence. ओके, कभी कभी क्या है, जब आपको एग्जामिनर स्कल पकड़ाता है तो आपसे पूछ लेता है कि यार टेम्पोरल बोन में जो ये एमिनेंस है इसका नाम क्या है और ये बना क्यों है। तो ऑफ कोर्स उस एमिनेंस का नाम है Arcuate eminence एंड बनता किस पर है, टेम्पोरल बोन पर। और क्यों बनता है, due to superior semi circular canal के कर्वेचर के कारण, इसकी कॉन्वेक्सिटी के कारण। देखिए ना, ये सर्कल मतलब थोड़ी कॉन्वेक्सिटी है, थोड़ा इसमें गोला लिए हुए है, ओके, इसके कारण। तो इसी के लिए मैं एक पॉइंट यहाँ पर लिख रहा हूँ, इसको आगे कंटिन्यू कर लेना ऐसे एरो लगाकर। एंड यहाँ लिखना है आपको कॉन्वेक्सिटी प्रोड्यूस। ओके, तो जो हमारी सुपीरियर या एंटीरियर Semi Circular Canal है इसकी कॉन्वेक्सिटी, इसका जो कर्वेचर है वो प्रोड्यूस करता है, क्या प्रोड्यूस करता है, Arcuate eminence. अब ये कहाँ होता है, क्या काम करता है, तो देखिए ये होता है हमारे ओन टेम्पोरल बोन, क्योंकि आपको पता होगा ना यार हमारा पूरा का पूरा बोनी Labyrinth है, जो हमारा Internal ear का जो बोनी पार्ट है वो टेम्पोरल बोन में तो होता है। Okay, on temporal bone. And इसके लिए आपको क्या देखना पड़ेगा, इसके लिए आपको देखना पड़ेगा सी इनर साइड, अंदर की साइड। ओके, मैंने बोला ना anterior middle and posterior cranial fossa आपको जब दिखाएगा तो जब पूछेगा आपसे एग्जामिनर, तो इसके लिए आपको देखना पड़ेगा सी क्रेनियल फोसा। ओके, तो इसी के साथ हमारा पूरा का पूरा बोनी Labyrinth फिनिश होता है। बोनी Labyrinth यानी कि cochlea, vestibule and semi circular canal. Cochlea सबसे आगे होती है कोयल ट्यूब, उसके बाद बीच में होता है Vestibule, पीछे की साइड होती है थ्री Semi Circular Canal. तो देखिए this is the overall theoretical portion of cochlea. देखिए इसके बाद जब हम आपको ई एन टी के क्लिनिकल्स बताएंगे, देखिए एनाटॉमी का पूरा पोर्शन हमने बोनी Labyrinth का कर दिया है। इसके बाद हम आएंगे क्लिनिकल्स पर, क्योंकि आप ई एन टी में मेनली क्लिनिकल केस पढ़ते हो तो वहाँ बात करेंगे। तो this is the whole anatomical portion of cochlea. उसके बाद ये Vestibule हो गया एंड ये Semi Circular Canal हो गया। ओके, इसके बाद हम आपसे बात करेंगे पूरे के पूरे मेम्ब्रेनस Labyrinth के पॉइंट के ऊपर कि एक दो तीन चार इनमें क्या क्या चीज़ें काम की हैं। उसके बाद हम आएंगे आपको, मतलब हम आएंगे फिर क्लिनिकल पोर्शन पर कि क्या क्या लफड़े होते हैं हमारे ear के अंदर। ओके।